So Hello Guys, मेरा नाम है अरवींद और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Firebolt के एक और नई Smart Watch के बारे में जो किया Firebolt Hercules और इस वीडियो में आपको clear cut बताने वाला हूं कि आपको इस Smart Watch खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए और सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे इस smart watch में हमें कौन-कौन से feature देखने को मिल जाते हैं उसके बाद दोस्तों हम इस smart watch के pros and cons दोनों के बारे में details में बात करेंगे थो दोस्तों बात कीए 1200 स्पोर्ट मोड की तो यहां पर हमें फिल्ट रहने वाला है हमें metallic body देखने को मिल जाते हैं इसके इन वीड माइक और speaker भी देखने को मिल जाते हैं यानि कि दोस्तों इस smart watch से डारेक्ट आप किसी को call पर बात कर पाओगे बात किया है दोस्तों इस smart watch के smart health features की तो यहाँ पर हमें SPO2 monitoring, heart rate monitoring, sleep monitoring के साथ साथ women's health के काफी सारी features भी दिखने को मिल जाएंगे इसके अलावा इसमें हमें smart notification का support दिखने को मिल जाता है और 2000 रुपए के price में आपको gaming feature देखना बहुते कम smart watch में आपको दिखने को मिलने वाला है साथ साथ दोस्तों smart watch के अगर betty live की बात करूँ तो यहाँ पर हमें जो up to 7 days का betty live देखने को मिल जाता है अब finally दोस्तों बात करते हैं कि आपको smart watch खरिदना चाहिए आप नहीं खरिदना चाहिए तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपको smart watch बिल्कुल भी नहीं खरिदना चाहिए क्योंकि दोस्तों 2000 रुपए के price budget में आपको काफी सारी smart watch मार्केट में देखने को मिल जाते हैं और वो सारी smart watch इन सारी smart watch से काफी जाधा best रहने वाले हैं जैसे कि दोस्तों fire world का fire watch celsius है वो आपको 800 रुपए के अंदर देखने को मिल जाता है और उसमें हमें जो 1.94 इंचेस का बड़ा सा display देखने को मिल जाएगा इसके अलावा दोस्तों आप fire world rice और fire world tank smart watch को भी 2000 रुपए के अंदर खरीच सकते हो यदि आप दोस्तों इन smart watch में से किसी भी smart watch को खरीचना चाहते हो तो उसका best by link में नीचे description में दे दूँगा वहाँ पर क्लिक करके आप खरीच सकते हो मैं के दोस्तों में आप से मिल दावा नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो